जय मसीह की दोस्तों, आज की स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता की पुस्तक, उसका चौंतीसवां अध्याय और उसका पंद्रहवां वचन। वचन कहता है, यहोवा की आँखें धर्मियों पर लगी रहती हैं और उसके कान उनकी पुकार पर लगे रहते हैं। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे इस पवित्र सामर्थी वचन के लिए। दोस्तों, मैं मरियम को बहुत बहुत बहुत, उसके चरित्र को बहुत इज्जत देता हूँ। मैं जब भी उसके बारे में पढ़ता हूँ, अद्भुत तरीके से उन्माद और उत्साह मेरे मन में आता है। हालेलुया। सोचिए सोचिए दोस्तों, जब मरियम की यूसुफ से मंगनी हो गई थी, उसके बाद परमेश्वर की योजना उसके जीवन में आती है और जिब्राइल दूत आता है और कहता है कि मरियम, परमेश्वर तुझे माँ बनाना चाहता है, तेरी कोख का उपयोग करना चाहता है। और मरियम एक पल भी नहीं सोचती है। मरियम उसी समय परमेश्वर की योजनाओं को महत्व देती है, मान देती है, सम्मान देती है और वो कहती है कि हे, मैं तो प्रभु की दासी हूँ दूत, तेरे वचन के अनुसार मेरे जीवन में हो। हालेलुया। लेकिन कहीं ना कहीं वो जानती है कि मैं मैं जोसेफ से प्यार करती हूँ। कहीं ना कहीं उसके मन में तड़प है उस प्यार के लिए, उस वो खुशी जो उसने देखी थी, जो जो सपने उसने संजोए थे जोसेफ के साथ शादी के लिए, वो सपने कहीं ना कहीं उसके मन में थे। हालेलुया। परमेश्वर ने उस धर्मी औरत के जीवन में, उस औरत के मन की इच्छाओं पर अपना कान लगाया और कान लगाया और उसने उसकी इच्छा को पूरा करने के लिए वो जोसेफ के पास गया। जिब्राइल जोसेफ के पास गया कि जोसेफ, तू रूठ मत, तू उस गलत मत समझ मरियम को। मरियम पवित्र है, वो एक कुंवारी है, वो एक पुत्र को जनेगी तो सही, लेकिन वो पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से पैदा होगा। इसलिए तू उससे ब्याह कर, उसको अपनी ब्याहता बना और उसके साथ जीवन का सुख भोग जो तूने सोचा है। मरियम तेरी है। हालेलुया। परमेश्वर अद्भुत है। परमेश्वर हमारे मन की बातों को जानता है। परमेश्वर अद्भुत हमारे मन की इच्छाओं को पूरा करने के लिए, मैं आपको बताऊं, तत्पर रहता है, तत्पर। आपका पिता, आपका परमेश्वर इतना इतना प्यार करता है हमसे कि हम अगर जो कुछ मन में सोचते भी हैं, परमेश्वर उसी समय उसका पूरा करने के लिए तत्पर रहता है। इसलिए भजन संहिता एक सौ उनतालीस का चार क्या कहता है कि इसके पूर्व कोई बात मेरी जीभ पर आए, हे यहोवा तू उसे पूरी रीति से जानता है। तू जानता है मैं क्या चाहता हूँ, तू जानता है मुझे क्या चाहिए, तू जानता है। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तू अद्भुत है। इसलिए हम धन्यवाद देते हैं परमेश्वर के पवित्र सामर्थ्य नाम पर। दोस्तों, मैं कभी-कभी उस माँ को देखता हूँ जिसने नए बच्चे को जन्म दिया है, तीन चार महीने का बच्चा। हालेलुया। अगर वो किसी दूसरे कमरे में काम कर रही होती है, लेकिन उसका कान उस बच्चे पर लगा होता है।
सोचिए आप, कभी आपने देखा है वो माँ कहीं भी काम करेगी लेकिन उसका कान बच्चे के ऊपर लगा रहेगा। बच्चा करवट लेगा, वो जानती है, बच्चा ऊँ भी करेगा तब भी उसको उसकी आवाज़ सुनाई देगी, क्योंकि वो उससे प्यार करती है, क्योंकि उस बच्चे को उसने जन्म दिया है। ये मत भूलिए कि परमेश्वर ने हमें जन्म दिया है। ये मत भूलिए कि परमेश्वर ने हम पर कृपा की है। ये मत भूलिए कि परमेश्वर ने हमें संवारा है और अपनी आत्मा से भर दिया है। दोस्तों, जकरयाह जकरयाह इलीशिबा का पति, यूहन्ना का पिता, हालेलुया। याद करिए परमेश्वर उस पवित्र कैरेक्टर को, उस चरित्र को, हालेलुया। वो निरंतर प्रार्थना करता रहता, मन ही मन। वो बूढ़ा हो गया था, उसके बच्चा नहीं था, लेकिन मन ही मन, मन ही मन वो प्रार्थना करता था, प्रार्थना करता था अपने बच्चे के लिए। इसलिए यूहन्ना, यूहन्ना एक, लूका एक तेरह में वचन कहता है कि स्वर्गदूत ने उससे कहा, हे जकरयाह, भयभीत ना हो, क्योंकि तेरी प्रार्थना सुन ली गई है। तेरी पत्नी इलीशिबा से तेरे लिए एक पुत्र उत्पन्न होगा और तू उसका नाम यूहन्ना रखना। देखा दोस्तों, मन ही मन प्रार्थना को परमेश्वर कैसे कान लगाता है, कैसे उसने उसकी प्रार्थना को सुना। उस धर्मी व्यक्ति, वो धर्मी था, और उस धार्मिकता और उस धर्मी व्यक्ति की उसने प्रार्थना सुनी और उसके मन की इच्छा को पूरा किया। दोस्तों, हमारा पिता महान है, हम धर्मी हैं और उसके बनाए गए हैं, उसके चुने गए हैं। यह विश्वास करिए, हर पल, हर क्षण, हर मोड़ पर हमारा मन जो दुहाई देगा, परमेश्वर उसे उसी समय पूरी करेगा। मैं विश्वास करता हूँ, मैं अपने जीवन में यही पाता हूँ, हर क्षण, हर मोड़ पर, हर मौसम में जब जब मैंने जो जो चाहा है, परमेश्वर ने मुझे अद्भुत तरीके से मेरे सामने रख दिया है। इसलिए दोस्तों, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि परमेश्वर आपकी ओर कान लगाए हुए है, आपकी ओर कान लगाए हुए है। विश्वास करिए, आप हर समय महसूस करिए कि परमेश्वर का कान आपकी ओर लगा हुआ है। इस सुबह पूरी तरीके से हम ईमानदारी के साथ परमेश्वर के चरणों में समर्पित करते हैं अपने आप को और धन्यवाद देते हैं परमेश्वर कि तेरा कान हम पर लगा हुआ है, हमारा कोई अहित नहीं कर सकता। हमारे जीवन की हर, हर संभावनाएं, हर हमारे जीवन की परिस्थितियां तेरे कंट्रोल में है, तेरे नियंत्रण में है, क्योंकि तूने कान लगाकर हमारे जीवन को आशीषित किया हुआ है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। सुनने वाले भाई बहनों के लिए आशीष मांगते हैं, सुख मांगते हैं, और परमेश्वर वो भरोसा जो इनके मन में जगह है परमेश्वर उसको चट्टान की तरह मजबूत करते हैं। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन।